Everyone, so in this video we are going to discuss about the cells in series. ये कॉम्बिनेशन है जब हमने क्या करना है, सेल्स को सीरीज़ में लगाना है। इससे पहले आप पढ़ चुके हो कि आपका जो रेसिस्टेंस होती थी, अगर आप उसे सीरीज़ में लगाते थे तो रिजल्टेंट जो आपकी रेसिस्टेंस होती थी तो आपको क्या मिलती थी, वो आप पढ़ चुके हो ऑलरेडी। अब हम यहाँ पर देखते हैं कि जो सेल्स है उसकी अपनी खुद की क्या होती है, इंटरनल रेसिस्टेंस होती है, जिसे कि हम स्मॉल are से रिप्रेजेंट करते हैं। अब इसको पूरा समझने से पहले हम क्या देखेंगे, सपोज हमने क्या किया, यहाँ पर हमने दो सेल्स ले रखे हैं, ठीक है, E one and E two उनका ई एम एफ है सेल्स की। एंड इन दोनों जो सेल्स है आपके पास, इन दोनों की पर्टिकुलर एक इंटरनल रेसिस्टेंस है। इस जो ई वन सेल है उसकी एक इंटरनल रेसिस्टेंस है जो है आपकी आर वन, और ये जो दूसरा सेल है उसकी अपनी खुद की इंटरनल रेसिस्टेंस है जिसका नाम है are to. तो सबसे पहले हम देखते हैं पोटेंशियल डिफरेंस। देखो पोटेंशियल डिफरेंस क्या होता है, सपोज हमने दिस एंड दिस पॉइंट के अक्रॉस पोटेंशियल का डिफरेंस देखना है तो वो होता है, सपोज हमने लेट किया यहाँ से लेके यहाँ तक जो पोटेंशियल का डिफरेंस है let it be V one, और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो पोटेंशियल का डिफरेंस है, पोटेंशियल में जो डिफरेंस आ रहा है वो क्या है, वो है आपका we to. So suppose हम यहाँ से लेके यहाँ तक, यानी कि टोटल इस पॉइंट से इस पॉइंट तक हम पोटेंशियल निकालना चाहते हैं, पोटेंशियल डिफरेंस की वैल्यू निकालना चाहते हैं, तो हमारे पास जो टोटल पोटेंशियल है उसकी वैल्यू क्या आती है, जब भी आप सीरीज़ में ये चीज़ें लगाते हो तो पोटेंशियल हमेशा ऐड हो जाता है। सो, यानी कि नेट पोटेंशियल आपका क्या आएगा, V one plus V two, आपको वो चीज़ें प्लस करनी पड़ेगी। या पहले भी पढ़ चुके हो, सीरीज़ में जो पोटेंशियल होता है वो ईजिली एडअप हो जाता है। ऑल्सो आपको पता है पोटेंशियल और ई एम एफ का रिलेशन क्या होता है, जो पोटेंशियल डिफरेंस है वो किसके बराबर होता है, E M F of the cell minus उससे माइनस I R हो जाता है। ये I R क्या है, पोटेंशियल ड्रॉप हो रहा है जब करंट उस सेल के थ्रू जा रहा है, तो यानी कि V equals to E minus I R, ये फॉर्मूला रहता है। सो, यहाँ पर क्या करना है आपको, यहाँ इस फॉर्मूला की हेल्प से V one and V two की वैल्यूज आपने यहाँ पर पुट करनी है। सो now we one की वैल्यू क्या हो जाएगी, V को हम एज सच रखेंगे, V is equal to V one की वैल्यू क्या हो जाएगी, E one minus of I और आर वन। और यहाँ पर आई हम सेम क्यों रख रहे हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए जो सीरीज़ कॉम्बिनेशन होता है, सीरीज़ में हमेशा जो आई होता है वो आई क्या रहता है, हमेशा कांस्टेंट यानी कि सेम रहता है। आई सेम रहता है, पोटेंशियल्स क्या होते हैं, डिफरेंट होते हैं और उन्हें ईजिली ऐड करा जा सकता है। प्लस यहाँ पर we to जो पोटेंशियल है उसका क्या होगा, E two minus E two minus of I same हो जाएगा, इंटरनल रेसिस्टेंस डिफरेंट हो जाएगी। हमने इस तरह से सॉल्व कर लिया। Now again हम क्या करेंगे, इसको खोल देंगे। Now V is equal to कितना आ जाएगा, ई वन, ई वन और ई, ई टू जो है वो साथ में हमने ले लिया, E one plus E two ये प्लस हो गया यहाँ पर, प्लस जो आपका ये है आपका I R है, तो इसमें आप क्या करोगे, यहाँ पर आई और जो आर है उसको वापस कहाँ है, बाहर को आप निकालोगे। सो, यहाँ पर क्या होगा, इसके साथ साथ ऐसा कर लो कि यहाँ पर माइनस भी बाहर को निकाल लो, माइनस आई को कॉमन ले लो, तो अंदर आपके पास क्या चीज़ें बच गई, आपके पास R one plus R two बच गया। ओके, अगर इसको कंपेयर करना हो किससे, इक्विवेलेंट, इक्विवेलेंट वाली जो, अ, कंडीशन है, जो आपकी इक्वेशन है, अगर उससे आप कंपेयर करना चाहो तो आपको पता होना चाहिए, ऑल्सो you know that अगर पूरा पोटेंशियल आपको निकालना है तो उसकी वैल्यू क्या होती है, इक्विवेलेंट जो आपकी ई एम एफ है वो आपको लेनी पड़ेगी, और यहाँ पे माइनस I R, यहाँ पर आई सेम रहेगा, करंट are जो है रेसिस्टेंस इंटरनल वो भी क्या हो जाएगी आपकी इक्विवेलेंट। तो यानी इन दोनों इक्वेशन को आप अगर कंपेयर करोगे तो यहाँ से आप देख पाओगे कि जो इक्विवेलेंट ई एम एफ है उसकी वैल्यू क्या है, इंडिविजुअल जो आपकी ई एम एफ्स है उनको आपने क्या है प्लस करना है, तो आपके पास यहाँ पे इस केस में सीरीज़ के केस में आपके पास इक्विवेलेंट ई एम एफ्स यानी कि सिंपली ऐड करके निकल जाती है। और सिमिलरली अगर आप देखना चाहते हो आर इक्विवेलेंट कैसे आएगा, यानी कि जो वो इंटरनल रेसिस्टेंस है उसका इक्विवेलेंट आप कैसे निकालोगे, जो इंडिविजुअल रेसिस्टेंसेस है उसका डायरेक्टली आप क्या करोगे, डायरेक्ट आप एल्जेब्रिक सम करोगे। और वैसे भी हमने जब रेसिस्टेंस पढ़ी है, रेसिस्टेंस को जब सीरीज़ में लगाया है, वैसे भी आपको पता है सीरीज़ के केस में इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस कैसे निकलती है, स-, सिंपली हम इसका ऐड कर लेते हैं, इनका समेशन कर लेते हैं, और पैरेलल में क्या होती है वो रेसिप्रोकल के थ्रू, रेसिप्रोकल में वो ऐड होती है जो कि आगे बढ़ेंगे। तो यानी कि ये बताने का मतलब ये था कि जब भी आपके जो सीरीज़ में रहते हैं, अगर सेल आपके सीरीज़ में है तो उस केस में अगर आप पूरे की इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस, अ, इक्विवेलेंट ई एम एफ निकालना चाहते हो तो सिंपली आप इंडिविजुअल ई एम एफ्स का प्लस कर दोगे, और रेसिस्टेंस के लिए तो आपको सीरीज़ में पता ही है क्या होता है, R one plus R two होता है, और आई इस केस में क्या रहता है, सीरीज़ के केस में आई आपका कांस्टेंट रहता है, यानी कि सेम रहता है। ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। डन। और एक और चीज़ यहाँ पे बहुत इंपॉर्टेंट है, देखो अभी आप इस तरह से जनरल जो, अ, आपका बेसिक जो ट्रेंड है सेल्स को लगाने का वो इस तरह से रहता है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, यानी कि सीरीज़ में लगा रहे हो तो आप ऑल्टरनेट करके टर्मिनल्स को लगाते हो। अगर आपको सपोज ऐसे लगा है कि पॉजिटिव ये टर्मिनल है, देन नेगेटिव है, देन नेगेटिव है, देन पॉजिटिव है, यानी कि सेम सेम जब टर्मिनल्स अगर आपके साथ में लगे हैं, किस केस में, सीरीज़ के केस में, देखो हमने ऐसे लगा दिया अगर सेल को, तो उसके केस में इक्विवेलेंट जो आपकी ईएमएफ होती है वो आपकी चेंज हो जाएगी, ये आपको याद रखना है। उस केस में अगर आप ई इक्विवेलेंट निकालना चाह रहे हो तो आपका क्या हो जाएगा, बिकॉज ये उल्टे लगे हुए हैं तो आपका सिंपली यहाँ पे E one minus E two आ जाएगा। आप सिंपली क्या करोगे, दोनों की ई एम एफ्स को क्या करोगे, माइनस करोगे। ये ऐसा एक्चुअल में क्यों होता है, अगर आप देखो पॉजिटिव से करंट निकलता है तो इस सेल से करंट इस तरफ को निकल रहा है, इस सेल से करंट किस तरफ को निकल रहा है, पॉजिटिव से बाहर को निकलता है, पॉजिटिव से बाहर को निकल रहा है। तो आप देख सकते हो दोनों की करंट की जो डायरेक्शन है these are reverse in nature, ये दोनों रिवर्स है। इसी वजह से रिवर्स डायरेक्शन में करंट इन दोनों में फ्लो करेगा, इसी वजह से जो रिजल्टेंट ईएमएफ है वो आपकी कम आएगी, वो कटेगी एक दूसरे से, वो क्या हो जाएगी, कैंसिल आउट हो जाएगी, यानी कि वो आपके पास थोड़ी कम आएगी। उसकी वैल्यू आती है E one minus E two, जो बड़ा है उससे छोटे को माइनस करोगे। तो इस केस में अगर नॉर्मली सीरीज में लगे हैं तो आपका ऐड होगा, अगर वो उल्टे लगे हैं तो सिर्फ आप उसको माइनस कर दोगे। और बाकी ज-, जो रही बात आर इक्विवेलेंट की, इसमें वो आपका सेम रहता है, रेसिस्टेंस में कोई फ़र्क नहीं पड़ता, R one plus R two ही आपका ये रहेगा। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए। तो चलिए अब चलते हैं हम यहाँ पर अपने इस पर, जिसमें कि आपने n number of, let us suppose आपने क्या करा है कि आपने क्या करा है यहाँ पे एन नंबर्स ऑफ सेल्स को कनेक्ट कर रहा है, किस फैशन में, सीरीज फैशन में। अब यहाँ पर सीरीज़ में कनेक्ट कर रखा है तो ऑब्वियसली इसका क्या हो जाएगा, let us से इसका E, E M F E one है, ई टू है, ई थ्री है और अप टू क्या है, ई एन है यहाँ पर। ओके, ये एन एन टाइम्स आपने ये यहाँ पर लगा चुके हैं, हम जनरलाइज वे में भी पढ़ेंगे इसे। और उसके बाद आपको पता है सबके पास इंटरनल रेसिस्टेंस होती है, तो हम क्या करते हैं इसको सिंप्लीफाई करने के लिए कि रेदर हम इसका E one E two E three ले लें, हम कोशिश करते हैं कि ई एम एफ हम क्या करते हैं, ऐसे सेल्स आइडेंटिकल सेल्स हमने ले रखे हैं जिनकी ई एम एफ्स आपकी सेम है। ठीक है, हमने आ, आ, हमने चीज़ों को सिंप्लीफाई करने के लिए इसीलिए इनकी ऐसे सेल्स लिए हैं जिनकी ई एम एफ्स आपकी सेम है, और आइडेंटिकल सेल लिए हैं तो रेसिस्टेंस भी जो इंटरनल रेसिस्टेंस है वो भी इनकी आपने सेम रखी है, सिर्फ किस लिए, सिर्फ सिंप्लीफाई करने के लिए, समझने के लिए। चलिए अब जो ये पूरा सेटअप है और जो कैपिटल आर है वो आपकी एक्सटर्नल रेसिस्टेंस है। अब आप क्या करोगे, जो टोटल ई एम एफ है वो आप कैसे निकालोगे। अब टोटल आपकी ई एम एफ क्या हो जाएगी, इस अरेंजमेंट की जो आपने कर रखी है उसकी टोटल जो अगर ई एम एफ देखो तो वो कितनी हो जाएगी आपके पास, इज़ इक्वल टू, सपोज वो ई है, ई इक्विवेलेंट हम लिख लेते हैं, इज़ इक्वल टू कितनी हो जाएगी, जितनी आपकी ई एम एफ्स है उसको आप क्या करोगे, ऐड करोगे, क्योंकि आप यहाँ पर निकाल चुके हो जब भी सीरीज़ में सेल्स अगर लगे होते हैं तो उसकी जो इक्विवेलेंट आपकी, अम, आपकी ई एम एफ होती है उसमें डायरेक्ट आप एल्जेब्रिक सम करते हो। तो उसी तरह से एन टाइम्स आप क्या करोगे, ई को ऐड करते चले जाओगे। तो ई प्लस ई प्लस कहाँ तक करना पड़ेगा, अप टू, अप टू आपको एनथ टाइम तक करना पड़ेगा। कितना टाइम है ये, एन टाइम्स। ओके, ये आपके एन टाइम तक आपने ऐड कर दिया। सो, जो आपकी टोटल ई एम एफ होगी, सो, जो आपकी ई इक्विवेलेंट होगी यानी कि टोटल ई एम एफ होगी वो किसके बराबर आएगी, एन टाइम्स अगर आप ई को ये कर रहे हो, ऐड कर रहे हो, तो आपकी ई इक्विवेलेंट कितनी आ जाएगी, एन ई के बराबर आपकी आ जाएगी।
नाउ हमारे पास आपकी ई इक्विवेलेंट यानी कि इक्विवेलेंट जो आपकी ईएमएफ है इस सीरीज़ की वो आपकी निकल चुकी है, एन टाइम्स ई को हमने इससे मल्टीप्लाई कर, कर दिया है। नाउ अगर बात करें टोटल इंटरनल रेसिस्टेंस की, अगर आप बात करें किसकी, total, total internal, internal resistance की, रेसिस्टेंस यानी कि स्मॉल are की, यानी कि अगर इसको हम रिप्रेजेंट करें आर इक्विवेलेंट, यानी कि जो भी टोटल आपकी रेसिस्टेंस होगी इंटरनल वो कैसे आएगी, वो आप पहले भी पढ़ चुके हो। जब भी सीरीज़ में आपको रेसिस्टेंस को ऐड करना होता है तो आर इक्विवेलेंट उसका कैसे निकलता है, सिंपली आप जितने भी रेसिस्टेंस है सबकी रेसिस्टेंस कितनी है, आर आर है, और आप क्या करोगे अप टू ये एन टाइम्स आर करोगे। कितना टाइम्स है ये, एन टाइम्स है। तो ऐसा करने पे सिंपली आप क्या करते हो, ऐड करते हो सीरीज़ के केस में। सो आपकी आर इक्विवेलेंट जो आएगी वो आपके पास कितनी आ जाएगी, एन आर आ जाएगी। ओके, यानी कि जो एक आर है उसमें से आपको क्या करना है, एन टाइम्स उसको मल्टीप्लाई करना है। सो हमारे पास इक्विवेलेंट ईएमएफ भी आ चुकी है, इक्विवेलेंट आपके पास इंटरनल रेसिस्टेंस भी आ चुकी है। नाउ अब हम इंटरेस्टेड किस पे है, टोटल करंट निकालने में। तो टोटल करंट से पहले हम टोटल क्या देख लेते हैं, टोटल रेसिस्टेंस देख लेते हैं। नाउ आपकी जो टोटल रेसिस्टेंस होगी, टोटल रेसिस्टेंस जो होगी इन अ सर्किट वो कि-, किसके बराबर होगी, देखो टोटल रेसिस्टेंस किसके बराबर है, एक तो आपके पास ये आर इक्विवेलेंट है, दूसरी आपके पास एक एक्सटर्नल रेसिस्टेंस भी है, इसका आर आ जाएगा, इसका पूरे का इक्विवेलेंट कितना आएगा, आर इक्विवेलेंट। सो आपके पास आर कैपिटल आर आ जाएगा प्लस आपके पास स्मॉल are और इक्विवेलेंट रेसिस्टेंस इतनी आ चुकी है आपके पास। डन। तो यानी कि अगर आप ये खोल के लिखो इसे तो that means आपकी जो टोटल रेसिस्टेंस है that is equal to R plus और आर इक्विवेलेंट कितनी है, एन टाइम्स आर है आपके पास। ओके, एन टाइम्स आर आ गई। सो now अगर बात करें कि करंट कितना होगा, टोटल करंट जो सर्किट से फ्लो कर रहा है वो कितना होगा, आपको पता है जो करंट है वो पॉजिटिव टर्मिनल से लेके कहाँ पर जाता है, पॉजिटिव से निकलता है और नेगेटिव में पहुँचता है। तो ये जो टोटल करंट बोला गया है, वैसे तो हर जगह यहाँ यहाँ सीरीज़ के केस में क्या होता है, जो करंट है यहाँ पर भी यहाँ यहाँ हर जगह सेल में थ्रू आउट जो आपका सर्किट है वो सेम वैल्यू रहती है। तो अगर का इक्वल होगा, जो टोटल करंट है वो किसके इक्वल हो जाएगा, टोटल जितनी आपकी, आपको पता है ओम्स लॉ के according I is equal to potential upon R होता है। टोटल जो पोटेंशियल है यानी कि टोटल ईएमएफ है वो आप करोगे, यानी कि आप क्या करोगे, ई इक्विवेलेंट करोगे डिवाइडेड बाय आप क्या करोगे, टोटल जो आर रेसिस्टेंस है यानी कि आर इक्विवेलेंट प्लस आप क्या कर लोगे, आर। देखो क्योंकि टोटल रेसिस्टेंस आपकी इतनी है वो आपने लिख ली और टोटल जो आपकी ईएमएफ है वो भी आपने यहाँ पर लिख ली है, तो यानी कि आपके पास इतना आ गया। तो अगर इसको और ज़्यादा अलग से करना चाहो, खोलना चाहो तो आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, I is equal to E equivalent कितना होता है, एन ई के इक्वल होता है, एन ई के इक्वल होता है डिवाइडेड बाय और आपके पास यहाँ पे R resistance plus equivalent resistance R equivalent आ जाएगा।
डन। तो यानी कि आपके पास जो टोटल करंट है जो फ्लो कर रहा है किसमें, अगर आपने सीरीज में चीज़ें लगाई है तो उसकी वैल्यू आपकी इतनी होगी। This is very very important. Now current हम निकाल चुके हैं, अब बात करते हैं इससे रिलेटेड केसेस के। केस वन हम डिस्कस करेंगे, अगर आपका सपोज इफ आपका क्या हो कि अगर आपका जो आर है, एक्सटर्नल जो रेसिस्टेंस है is very very less than the internal resistance, यानी कि एन आर, तो आपका क्या हो जाएगा, सपोज करो हमने जो एक्सटर्नल रेसिस्टेंस है वो वेरी वेरी स्मॉल ली है, तो जो चीज़ स्मॉल होती है उसे डिनोमिनेटर से हम निगलेक्ट कर सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, निगलेक्ट करेंगे आर को डिनोमिनेटर से। सो आपकी वैल्यू जो करंट की निकल के आएगी, आई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, I is equal to N E upon R को निगलेक्ट करोगे तो आपका आर इक्विवेलेंट बच जाएगा। ओके, क्या बच जाएगा, आर इक्विवेलेंट, आर इक्विवेलेंट. और आपको पता है आर इक्विवेलेंट की वैल्यू कितनी होती है, अगर हम देखें आर इक्विवेलेंट होता है एन आर, तो आपने यहाँ पर क्या कर दिया, एन और यहाँ पर आर कर दिया, तो ये कैंसिल हो गया। सो दैट मीन्स आपकी आई की जो वैल्यू है इस केस में वो कितनी आ जाएगी, जो ई एम एफ है इंडिविजुअल किसी इंडिविजुअल, अ, किसी सेल की डिवाइडेड बाय क्या करोगे, उसको आर कर दोगे। सो यानी कि जो टोटल करंट है वो आपका टोटल जो करंट है वो आपका इतना आ चुका है। नाउ केस टू में हम डिस्कस करते हैं इफ़ आपका जो एक्सटर्नल जो रेसिस्टेंस है यानी कि आर, सपोज अगर वो बहुत ही ज़्यादा ग्रेटर है than the internal resistance N R, यानी कि जो आपकी इंटरनल रेसिस्टेंस है is very very greater than the, uh, internal resistance, so उस केस में क्या होगा, आपको नेग्लेक्ट अब इस इस टाइम क्या करना पड़ेगा, एन आर को नेग्लेक्ट करना पड़ेगा, यानी कि आर इक्विवेलेंट को नेग्लेक्ट करोगे, सो आपके पास कितना आ जाएगा, जो आई की वैल्यू है, आई की वैल्यू आएगी is equal to N E, N E divided by कितनी आ जाएगी, कैपिटल आर आ जाएगी आपके पास वैल्यू। तो यानी कि आपका जो आई है उसकी वैल्यू किस पे डिपेंड कर रही है, अगर आप देख सकते हो तो यानी कि एन, एन क्या है आपके पास, नंबर ऑफ सेल्स है, यानी कि जितने नंबर ऑफ आपके सेल्स ज़्यादा होंगे उतना ज़्यादा उससे करंट फ्लो करेगा। सो अगर आपसे पूछे कि सीरीज़ अगर अरेंजमेंट है उसमें आप कौन सा अरेंजमेंट प्रेफर करना चाहोगे टू गेट मैक्सिमम करंट, तो मैक्सिमम करंट के लिए यहाँ देखो, चाहे आप एक लगाओ चाहे आप एन सेल लगाओ, फिर भी आपका जो आई रहेगा इस केस में जब आपकी इंटरनल रेसिस्टेंस कम है तो आपका आई इतना रहता है। अगर आपकी internal, uh, sorry external resistance R अगर आपकी बहुत ग्रेटर होती है तो उस केस में जो आई आता है वो कैसे आता है, वो एन टाइम्स, जितने ज़्यादा आप सेल लगाओगे उतना ज़्यादा करंट बढ़ेगा। सो, हमने यहाँ से ये कंक्लूजन निकाला, अगर हमें बेस्ट कॉम्बिनेशन चाहिए तो हमारा बेस्ट कॉम्बिनेशन ये होगा। सो, हमने यहाँ से कंक्लूजन निकाला, to draw maximum current in series combination of cells the value of internal resistance R must be very small as compare to the external resistance, यानी कि जो आपका एन आर है ये स्मॉल होना चाहिए, या फिर आप ऐसे कह सकते हो कि जो आपके एक्सटर्नल रेसिस्टेंस है that should be very very large, so that आपका जो करंट है वो मैक्सिमम करंट फ्लो करेगा किस कॉम्बिनेशन से, जब आपने सीरीज कॉम्बिनेशन रखी है। तो ये चीज़ आपको यहाँ से पता चलती है। Thank you so much.